नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपना चैनल जिसका नाम है Kewal Exam!. आज इसमें हम पढ़ने जा रहे हैं पूर्वावलोकन की जो बुक आती है, इसमें ज्योग्राफी, Indian Geography सेक्शन पढ़ने जा रहे हैं। आज ही हमारा इसका Indian Geography का चौंतीसवां लेक्चर है, जिसमें आज हम पढ़ने जा रहे हैं खनिज संसाधन, यानी खनिज संसाधन का पहला चैप्टर कौन सा है, शैल तंत्र, उसको पढ़ने जा रहे हैं। चलिए प्रारंभ करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो लाइक करिए और अपने सुझाव देने के लिए कमेंट भी करिए। चलिए प्रारंभ करते हैं। भारत अच्छे और विविध प्रकार के खनिज संसाधन से संपन्न है, परंतु इसका वितरण असामान्य है। मतलब कहने की ये है कि भारत में खनिज है, एक भारत का रफली मैप बनाते हैं कैसे, मान लीजिए भारत में हर जगह खनिज है, खनिज है, खनिज, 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 ऐसे खनिज है, हाँ, लेकिन इन कहीं पास ये सौ ग्राम है तो कहीं पास ये एक ग्राम है, कहीं पास ये दस किलो है। इस तरह का असमान वितरण है। इसी को कह रहा है कि भारत जो है विविध प्रकार के खनिज संसाधनों से संपन्न है, परंतु इसका वितरण असामान्य है, ये यही कहना चाह रहा है। इसको रफ कर देते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। भारत में प्रायद्वीपीय चट्टानों में कोयले, धात्विक खनिज, अभ्रक व अन्य अनेक प्रकार के धात्विक खनिज के अधिकांश भंडारण संचित हैं। मतलब कि भारत में जो प्रायद्वीपीय चट्टान है, ये वाले देख रहे हैं ना, प्रायद्वीपीय भारत, ये वाला क्षेत्र है, इसमें क्या है, इसमें कोयले के भंडार अधिकतर हैं, धात्विक खनिज है, अभ्रिक, अभ्रक आदि जो हमारे खनिज हैं वो सारे हैं। प्रायद्वीप में पश्चिम और पूर्वी पार्श्व पर गुजरात और असम की तलहटी चट्टानों में अधिकांश तेल निक्षेपण पाए जाते हैं। प्रायद्वीपीय शैल क्रम के साथ राजस्थान में अनेक अलौहिक अलौहिक खनिज पाए जाते हैं। उत्तर भारत के विस्तृत जलोढ़ मैदान आर्थिक महत्व के खनिज से लगभग विहीन हैं। ये विभ-, ये विभिन्नताएं खनिज की रचना में अंत, अंतर्ग्रस्त भूगर्भिक संरचना, भूगर्भिक संरचना प्रक्रियाओं और समय के कारण हैं। विंध्यन क्रम की शैलों में स्थूल मध्य एवं सूक्ष्म कणों वाले बलुआ पत्थर, शैल और चूना पत्थर सम्मिलित हैं। जहां निचली यहाँ निचली विंध्यन शैल चूनेदार, मृम एवं सागरी हैं। वहीं ऊपरी विंध्यन शैल नदियों एवं ज्वारनद मुख हैं। चूने के पत्थर सीमेंट उद्योग का आधार है। तो चूने का जो पत्थर काहे के लिए है? वो सीमेंट उद्योग का आधार है। भारत में सबसे अधिक महत्वपूर्ण खनिज युक्त शैल तंत्र धारवाड़ तंत्र है। सबसे इंपॉर्टेंट लाइन है कि भारत में सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त शैल जो तंत्र है वो धारवाड़ तंत्र है। ये ये जो ये शिलाएँ ये शिलाएँ अत्यधिक धात्विक हैं, जिसमें सोना, लोहा, मैग्नीशियम, अभ्रक, कोबाल्ट, क्रोमियम, तांबा, टंगस्टन, शीशा आदि खनिज प्राप्त होते हैं। भारत में दक्षिण पूर्व में उत्तरी पूर्व पठारी पट्टी में खनिज संसाधन के सबसे बड़े भंडार पाए जाते हैं। छोटा नागपुर पठार, डंडका रण पठार एवं उड़ीसा पठार इसी क्षेत्र में अवस्थित हैं। प्रायद्वीपीय क्षेत्र खनिज संसाधनों के सबसे बड़े भंडार भंडार हैं। इसमें भारतीय खनिज का हृदय स्थल कहा जाता है। कहने मतलब ये छोटा नागपुर का जो पठार है वो डंडका रण पठार एवं उड़ीसा पठार इसी में अवस्थित है। छोटे नागपुर के पठार में कौन कौन अवस्थित है? तो डंडका रण पठार जो है और उड़ीसा का पठार इसमें सम्मिलित है। प्रायद्वीपीय क्षेत्र खनिज संसाधन के सबसे बड़े भंडार हैं। जहाँ प्रायद्वीपीय भारत है वो कैसे हैं? वो खनिज संसाधन के सबसे बड़े भंडारण हैं। इसमें भारतीय खनिज का हृदय स्थल कहा जाता है, यानी कि जो प्रायद्वीपीय भारत है उसको क्या कहा जाता है? उसे कहा जाता है जो खनिज संसाधन का हृदय स्थल कहा जाता है। भारत में लगभग पंचानवे खनिजों का उत्पादन होता है। भारत में कितने प्रकार खनिजों का उत्पादन होता है? लगभग पंचानवे खनिजों का उत्पादन होता है, जिसमें ईंधन, इसमें चार ईंधन, दस धात्विक, तेईस गैर धात्विक, तीन परमाणविक और पचपन गैर खनिज शामिल हैं। वर्ष 2019-20 के दौरान खनिज उत्पादन परमाणु और ईंधन खनिज को छोड़कर का कुल मूल्य एक लाख तेईस हजार पाँच सौ अट्ठासी करोड़ रुपए अनुमानित है, जो वर्ष 2018-19 की तुलना में लगभग तीन प्रतिशत की कमी को दर्शाता है। वर्ष 2019-20 के दौरान धात्विक खनिजों के लिए अनुमानित मूल्य साठ हजार आठ सौ बाईस करोड़ रुपए या कुल मूल्य उनचास दशमलव एक प्रतिशत और गैर धात्विक खनिज सहित गौण खनिजों का मूल्य बासठ हजार सात सौ छाछठ करोड़ रुपए है। यह कुल मूल्य का पचास दशमलव सात नौ प्रतिशत है।
वर्ष 2019-20 के दौरान 32 राज्यों, संघ राज्य क्षेत्रों, दो राज्यों से अधिक विकास एवं विनिमय एवं विनिमय प्रभाग में वास्तविक सूचना और सभी 32 राज्यों, संघ राज्य क्षेत्रों के लिए गौण खनिज का अनुमान से खनिज उत्पादन के मूल्य की सूचना मिलती है, जिसके अनुसार नब्बे दशमलव सात चार प्रतिशत का खनिज उत्पादन 10 राज्यों तक सीमित था। देश में खनिज उत्पादन का अनुमानित मूल्य परमाणु व ईंधन ईंधन खनिज को छोड़कर के संदर्भ में उड़ीसा अग्रणी राज्य है और इसका राष्ट्रीय उत्पादन में चौबीस दशमलव छः आठ प्रतिशत का योगदान रहा है। इसके अगले क्रम में राजस्थान छः दशमलव सोलह दशमलव नौ एक प्रतिशत, कर्नाटक आठ दशमलव सात छः प्रतिशत, आंध्र प्रदेश आठ दशमलव चार छः प्रतिशत, छत्तीसगढ़ सात दशमलव आठ एक प्रतिशत, तेलंगाना छः दशमलव छः नौ प्रतिशत एवं गुजरात पाँच दशमलव एक नौ प्रतिशत का योगदान रहा है। भारत प्रश्न देखते हैं अब। पहला प्रश्न है, भारत का सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त तंत्र कौन सा है? तो वह तंत्र है धारवाड़ तंत्र है। आया था इस नोट्स में देखे थे हम लोग ने। भारत में सबसे महत्वपूर्ण खनिज युक्त शैल तंत्र धारवाड़ तंत्र है। ये शिलाएं अत्यधिक धात्विक है, जिसमें सोना, लोहा, मैग्नीशियम, अभ्रक, कोबाल्ट, क्रोमियम, तांबा, टंगस्टन, सीसा इत्यादि खनिज प्राप्त होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा शैल समूह भारत में धात्विक खनिज के प्रमुख स्रोत हैं? तो देखेंगे वो धारवाड़ समूह है। भारतीय खनिज पदार्थों का भंडारण किसे कहते हैं? तो वे कहते हैं छोटा नागपुर का पठार को कहते हैं। हैं। भारतीय खनिज पठारों का भंडार छोटा नागपुर का भंडार के पठार को कहते हैं। खनिज पदार्थ की समृद्धि के कारण इसे भारत का रूह प्रदेश कहा जाता है। तो भारत का रूह प्रदेश कौन सा है? छोटा नागपुर है। ये रूह प्रदेश से प्रश्न आ चुका है, ध्यान रखिएगा। विंध्यन शैलों में जिनके वृहद भंडार पाए जाते हैं वह है चूना पत्थर। विंध्यन क्रम की शैलों में स्थल, स्थूल, मध्य एवं सूक्ष्म कण वाले बलुआ पत्थर शैलों और चूना पत्थर सम्मिलित हैं, जहां निचली विंध्यन शैल चूनादार मृमण एवं सागरी हैं। वहीं उत्तरी विंध्य शैल नदियां एवं ज्वारनद मुख्य हैं। चूना के पत्थर सीमेंट उद्योग का आधार हैं। भारत में निम्नलिखित में से किस भाग में खनिज संसाधनों के सबसे बड़े भंडार हैं? तो आप देखेंगे दक्षिण पूर्व में है, यानी कि गलती से मिटा देते हैं, लोग भावनात्मक रूप से आहत हो जाते हैं। ये प्रायद्वीप भाग बनाएगा तो दक्षिण क्षेत्र ये वाला और पूर्वी क्षेत्र ये वाला, ये वाला दोनों को मिलाकर ये वाला क्षेत्र जो है आप देखेंगे वो खनिज संसाधन से परिपूर्ण है। अब आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से खनिज संसाधनों की सर्वाधिक संपन्नता जहां है वह कहाँ है? वह आप देखेंगे कर्नाटक में है। खनिज संसाधनों की संपन्नता की दृष्टि से उपयुक्त राज्यों में से कर्नाटक का अग्रणी स्थान है। भारत में खनिज उत्पादन के समृद्ध राज्य पहचानिए, तो आप जो समृद्ध राज्य पहचानिए जो वो राज्य बिहार है। प्रश्नकाल के अनुसार से प्रश्नकाल में मूल्यों की दृष्टि से सबसे बड़ा खनिज उत्पादन राज्य बिहार था। इंडियन ब्यूरो ऑफ माइंस के अनुसार मूल्य की दृष्टि से छह खनिज उत्पादन परमाणु व ईंधन खनिज को छोड़कर राज्यों का क्रम 2019-20 में इस प्रकार है: उड़ीसा, राजस्थान, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, छत्तीसगढ़ एवं तेलंगाना है। अब कथन कारण के प्रश्न देखते हैं। हम्म। तथ्य है, गोंडवाना शैल समूह भारत का पंचानवे परसेंट कोयला प्रदान करता है, जो कि सही है। अधिकांश लौह धात्विक और अलौह अलौह धात्विक खनिज धारवाड़ शैलों से संबंधित है, ये भी सही है, लेकिन ये दोनों एक दूसरे की सही व्याख्या नहीं करती हैं। गोंडवाना समूह जो है वह कोयला के लिए है, सही है, और लौह और गैर लौह के लिए धारवाड़ समूह है, ये भी सही है, लेकिन यह दोनों एक दूसरे की सही व्याख्या नहीं करते हैं, तो बी वाला ऑप्शन सही होगा। भारत में 90 प्रतिशत से अधिक कोयला गोंडवाना समूह शैल से प्राप्त है। अधिकांश लौह लौह धात्विक के धात्विक और अलौह धात्विक खनिज धारवाड़ शैल तंत्र में पाए जाते हैं। अतः तथ्य एवं कारण दोनों सही हैं, किंतु कारण तथ्य की सही व्याख्या नहीं है। अधात्विक खनिज हैं कौन है? संगमरमर आप देखेंगे वह आधात्विक खनिज है।
दिए गए विकल्प में संगमरमर अधात्विक खनिज है। भारत की लगभग पंचानवे प्रतिशत खनिज का उत्पादन होता है। इसमें चार ईंधन, दस धात्विक, तेईस गैर धात्विक, तीन परमाणु और पचपन गौण खनिज यानी कि निर्माण और अन्य सामग्री सहित शामिल हैं। मैग्नीशियम, चांदी एवं सीसा धात्विक खनिज है। चांदी सामान्यतः अम्लीय अग्निशैलों में सीसा, जस्ता, तांबा आदि के साथ मिश्रित रूप में पाई जाती है। अब दूसरा है धात्विक खनिज और वो है लौह अयस्क के बारे में पढ़ रहे हैं। भारत में भारत में लौह अयस्क प्रमुख रूप से धारवाड़ शैल में पाए जाते हैं। धारवाड़ शैल तंत्र भारत में पाई जाने वाली आर्थिक दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण शैल है। तो भारत में जो लौह अयस्क के रूप में कहाँ पाए जाते हैं, वो धारवाड़ शैल तंत्र में पाए जाते हैं। धारवाड़ शैल तंत्र भारत में पाई जाने वाली आर्थिक दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण शैलें हैं। भारत में लौह अयस्क उत्पादन के चार प्रमुख क्षेत्र हैं। पहला है उत्तर पूर्वी झारखंड एवं उड़ीसा, दूसरा है मध्य भारत, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और महाराष्ट्र, तीसरा है प्रायद्वीपीय भारत, तीसरा है प्रायद्वीपीय भारत जिसमें कर्नाटक और गोवा है। चौथा आप देखेंगे अन्य क्षेत्र, चौथा अन्य क्षेत्र आंध्र प्रदेश, राजस्थान, केरल, गुजरात, हरियाणा व पश्चिम बंगाल है। छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले में स्थित बैलाडीला बैलाडीला खान में से उत्पन्न उत्तम कोटि के हेमेटाइट और मैग्नेटाइट लौह अयस्क का उत्पादन होता है। याद रखिएगा, छत्तीसगढ़ के जो बस्तर जिला है, बस्तर जिला में स्थित बैलाडीला खान में उत्तम कोटि के हेमेटाइट और और मैग्नेटाइट लौह अयस्क का उत्पादन होता है। बैलाडीला खान भारत की सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है। यहाँ से उत्पादित लौह अयस्क को विशाखापट्टनम बंदरगाह से जापान को निर्यात किया जाता है। तो जापान को जो निर्यात किया जाता है वो किस बंदरगाह से किया जाता है लौह अयस्क का? वह किया जाता है विशाखापट्टनम बंदरगाह से किया जाता है। कुद्रेमुखी कर्नाटक के प्रमुख, कर्नाटक के प्रसिद्ध लौह अयस्क खान है। कर्नाटक में अधिकांशतः मैग्नेटाइट लौह अयस्क पाया जाता है। राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित नाथरा की पाला एवं थूर थूर हिंडेरा क्षेत्र लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। हेमेटाइट एवं मैग्नेटाइट लौह के दो प्रमुख अयस्क हैं। तो जो लौह लौह के दो प्रमुख अयस्क कौन से हैं? वो है हेमेटाइट एवं मैग्नेटाइट है। हेमेटाइट अयस्क का लगभग नवासी प्रतिशत पूर्वी क्षेत्र में तथा मैग्नेटाइट का लगभग तिरानवे प्रतिशत दक्षिणी क्षेत्र में पाया जाता है। इसमें बोल रहा है कि हेमेटाइट अयस्क का लगभग नवासी प्रतिशत क्षेत्र कहाँ पाया जाता है? पूर्वी क्षेत्र से। तो वहीं आप देखेंगे जो मैग्नेटाइट का है वो तिरानवे प्रतिशत क्षेत्र पाया जाता है कहाँ से? वह दक्षिणी क्षेत्र से पाया जाता है। भारत में हेमेटाइट का, हेमेटाइट की उपलब्धता वाले राज्य में असम, बिहार, झारखंड, छत्तीसगढ़, उड़ीसा तथा उत्तर प्रदेश है। मैग्नेटाइट की बहुलता वाले क्षेत्र में बाबू बुदान, कुद्रेमुखी, बेल्लारी, अनादुर्गा सभी कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, केरल, तमिलनाडु एवं गोवा में है। कर्नाटक, उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़ एवं आंध्र प्रदेश। I M V B 2019 के अनुसार क्रमवार लौह अयस्क हेमेटाइट प्लस मैग्नेटाइट के शीर्ष संसाधन वाले राज्य हैं। अभी भारत के प्रमुख लौह अयस्क के बारे में दिया है। आप ये देखिए अच्छा नहीं दिया, मैं ब्लर कर दिया काफ़ी ज़्यादा। आप इसके लिए आप गूगल से डाउनलोड कर लीजिएगा। आगे देखते हैं, भारत में लौह अयस्क यानी हेमेटाइट के कुल संसाधन में शीर्ष पाँच राज्य क्रमशः उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, कर्नाटक एवं गोवा है। यानी कि भारत में लौह अयस्क के हेमेटाइट जो लौह अयस्क का हेमेटाइट जो वर्जन पाया जाता है में के कुल संसाधन में पाँच राज्य शीर्ष पे हैं। उसमें आप देखेंगे कि उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, कर्नाटक तथा गोवा है। जबकि मैग्नेटाइट के कुल संसाधन की दृष्टि से शीर्ष चार शीर्ष राज्य क्रमशः कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, राजस्थान एवं तमिलनाडु है। भारत विश्व में लौह अयस्क।
उत्पादन में चौथे स्थान यानी सात प्रतिशत विश्व की कुल, विश्व के कुल लौह अयस्क उत्पादन का है। यानी कि भारत में जो लौह अयस्क उत्पादन भारत का कौन सा स्थान है, वो चौथे स्थान पर है। लौह अयस्क उत्पादन मात्र मात्रा एवं मूल्य में शीर्ष राज्य क्रमशः उड़ीसा, छत्तीसगढ़, कर्नाटक एवं झारखंड है। अब उसके आगे प्रश्न है, भारत में लौह अयस्क निम्न में से किन क्रम की शैलों में पाए जाते हैं? तो पाए जाते हैं धारवाड़ क्रम की शैलों में पाए जाते हैं। भारत में लौह अयस्क प्रमुख रूप से धारवाड़ शैल तंत्र में पाया जाता है। धारवाड़ शैल तंत्र भारत में पाई जाने वाली आर्थिक दृष्टि से सबसे महत्वपूर्ण शैल है। भारत में लौह अयस्क भंडारण निम्नलिखित में से किस शैल किस शैल समूह से संबंधित है? तो वो है धारवाड़ शैल समूह से संबंधित है। भारत में निम्नलिखित भौगोलिक शैल क्रमों में से निम्नलिखित क्या हो गया, निम्नलिखित में से लौह अयस्क का समृद्ध भंडारण पाया जाता है, वो पाया जाता है धारवाड़ क्रम में पाया जाता है। भारत के कौन से दो राज्य सबसे बड़े पैमाने पर लौह अयस्क से संपन्न है? तो वो संपन्न है मध्य प्रदेश एवं उड़ीसा है। ये इसका एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है किस किस ईयर में कहाँ कहाँ कितने कितने टन आए। ये देखिए इंडियन मिनरल्स ईयर बुक 2019 के में दिया हुआ है, लेकिन अब हम कब पढ़ेंगे इसको, हम जल्दी डाउनलोड करेंगे या कहीं से मैं इसको देखूंगा तो मैं इसको एक बार पढ़ लूँगा, जिससे मुझे मिनरल ईयर 2023 के बारे में पता चल जाएगा, तो उस हिसाब से टिक करने में सही होगा। निम्नलिखित में से कौन लौह क्षेत्र है? तो ये देखिए लौह क्षेत्र में ये जो है विवादित हो गया। कुद्रेमुखी कर्नाटक के प्रसिद्ध लौह खान है, ये पता ही हमने पढ़ा था। कर्नाटक में अधिकांश मैग्नेटाइट लौह अयस्क पाया जाता है। तो कुद्रेमुखी या कर्नाटक से आप देखेंगे क्या पाया जाता है अधिकतर, वो पाया जाता है मैग्नेटाइट अयस्क पाया जाता है। क्या पाया जाता है? मैग्नेटाइट अयस्क पाया जाता है। तो ये मैग्नेटाइट सिंह भूमि या सिंह भूमि वर्तमान पश्चिमी सिंहभूमि में स्थित गुआ एवं चिड़िया, चिड़िया माइंस भी लोहे के प्रसिद्ध क्षेत्र, यानी लोहे में आप देखेंगे तो ये भी है, ये भी है, दोनों लोहे, इसलिए प्रश्न को विवा-, विवादित हो गया है। कर्नाटक में मैग्नेटाइट के लोहे पाए जाते हैं, ये या, ये याद जो लाइन है ये याद रखिएगा। निम्नलिखित भारतीय राज्यों में लौह अयस्क उपलब्ध नहीं है। कहाँ लौह अयस्क उपलब्ध नहीं है? वो पंजाब में उपलब्ध नहीं है, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और बिहार में है।
अब है राजस्थान की नाथरा की पाला क्षेत्र में कौन सा खनिज पाया जाता है? तो पाया जाता है लौह अयस्क पाया जाता है। राजस्थान के उदयपुर जिले में स्थित नाथरा की पाला एवं ढू एवं थूर हुंडोर क्षेत्र लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध है। अब है चांदी, फिर इधर खनिज दिए और देश दिए, चांदी, अभ्रक, लौह अयस्क और तांबा। तो मैं चिली में तांबा पाया जाता है, तो जो चिली है वो तांबे के लिए हो गया, तो चौथे का फर्स्ट हो गया, हाँ डी का फर्स्ट, डी का फर्स्ट। अब ये दोनों आंसर मिल गए हैं, अब ये दोनों से कोई एक सही हो सकता है, डिसाइड करना है। अब भारत में अभ्रक पाया जाता है, पता ही सबको, अभ्रक भारत के लिए बी का फोर, बी का फोर किसमें, पहले वाले में, तो सही हो जाएगा। इस तरह शॉर्ट ट्रिक से भी अगर आपको आंसर नहीं भी आ रहा है तो उसको लगाया जा सकता है, लेकिन आगे भी देखते हैं। रूसी संघ में लौह अयस्क, मोरक्को में चांदी। मोरक्को किस महाद्वीप में पड़ता है और उसकी अवस्थिति के बारे में आप हमें कमेंट करिएगा। ये इंपॉर्टेंट देश है, जब कर्क रेखा से संबंधित, मकर रेखा से संबंधित या अफ्रीका महाद्वीप को जब पढ़ेंगे तो उससे संबंधित है। तो ये मोरक्को देश आप जरूर बताइएगा कहाँ पड़ता है। निम्नलिखित लौह अयस्क में से बौलाडिल, बैलाडिला की, बैलाडिला की, बैलाडिला में किसका खान होता है? तो होता है हेमेटाइट का। बैलाडिला खान छत्तीसगढ़ के दंतेवाड़ा जिला में स्थित है। यहाँ हेमेटाइट लौह अयस्क का खनन किया जाता है। हेमेटाइट उच्च गुणवत्ता वाले लौह अयस्क हैं। यह मुख्य रूप से छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, कर्नाटक, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश एवं गोवा आदि राज्यों में पाया जाता है। जबकि अपेक्षाकृत कम गुणवत्ता वाले हेम मैग्नेटाइट लौह अयस्क की प्राप्ति गोवा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, राजस्थान एवं तमिलनाडु आदि राज्यों से होती है। तो जिसमें गुणवत्ता किसमें कम होती है वो मैग्नेटाइट में होती है, मैग्नेटाइट में होती है। अब है बैला बैलाडिला खान किस खनिज से संबंधित है? वह देखेंगे आप लौह अयस्क से संबंधित है। निम्नलिखित में से कौन भारत में सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है? तो आप देखेंगे वो बैलाडीला जो मशीनीकृत खान है। अब बैलाडीला खान भारत की सबसे बड़ी मशीनीकृत खान है। यहाँ से उत्पादित लौह अयस्क को विशाखापट्टनम बंदरगाह से जापान को निर्यात किया जाता है।
अब पूछा है निम्नलिखित में से सही उत्तर चुनने को बोल रहा है। लौह अयस्क का सबसे संपन्न भंडारण कर्नाटक में पाया जाता है, सही है। भारत विश्व में लौह अयस्क उत्पादन में दूसरे स्थान पर नहीं, ये चौथे स्थान पर होना चाहिए। भारत में लौह, भारत में उड़ीसा लौह उत्पादन का सबसे बड़ा उत्पादक है, ये भी सही है। ये ईयर बुक्स के हिसाब से है, इसको आप पढ़ सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? तो आप देखेंगे जो लौह अयस्क गुंटूर दिया हुआ सुमेलित नहीं है। गुंटूर लौह अयस्क के लिए प्रसिद्ध नहीं है, बल्कि कोलार सोना के लिए, सोना के लिए, झरिया कोयला के लिए एवं पन्ना जो है हीरे के लिए उत्पादन है। आप हमें बताइएगा पन्ना जो हीरा है कहाँ पाया जाता है। भारत में लौह अयस्क के निम्नांकित प्रकारों में से सर्वाधिक भंडारण किसका है? तो वह हेमेटाइट का है। दिए गए विकल्पों में हेमेटाइट लौह अयस्क के सर्वाधिक भंडारण है। भारत में हेमेटाइट की उपलब्धता वाले राज्य हैं उड़ीसा, झारखंड, छत्तीसगढ़, कर्नाटक एवं गोवा है। निम्नलिखित में से कौन लौह, निम्नलिखित में से कौन लौह धातु का एक अयस्क है? तो देखेंगे आप हेमेटाइट, हेमेटाइट और मैग्नेटाइट है। अब दूसरा जो हम पढ़ने जा रहे हैं लौह अयस्क वो है खनिज। तो चलिए सॉरी जस्ता पढ़ने जा रहे हैं। हम्म, देखते हैं मिनट कितना हुआ है, पच्चीस मिनट हो गए हैं। तो जो ये जस्ता है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।